हेलो मैं लवली फूडीज, वेलकम बैक टू हैपी कुक बेक चानल, मैं हूँ प्रियंका चौरासिया और आज हम बनाएंगे बस 10 से 15 मिनिट में तुरंत बन जाने वाले मोदक, बस 3 जरूरी चीजों से बहुत ही स्वादिश्ट और मीठे मोदक तयार हो जाते हैं, तो चलिए बनाते हैं इसे, पैन चड़ाएंगे गैस पे, उसमें हम एक कप जाड़ा पोहा डालेंगे, दीमी आज पे हमें इसे भून लेना है, 4 से 5 मिनिट में ये करारे क्रिस्प हो जाएंगे, लगातार चलाते रहें, वरना ये जल जाएगा, देखिए ये हो चुका है क्रिस्प, ह इसे हमने कदू कस कर लिया है, उसे डाल देंगे और उसे भून लेंगे, दीमी आज पे, जब तक ये थोड़ा सा ब्राउन ना हो जाए, देखिए ये हो चुका है, इसे 2 से 3 मिनिट लगेंगे, इस तरह ब्राउन होने में, बस इसे भी उसी प्लेट में निकाल लेते हैं, दोनों को बिल्कुल ठंडा कर लेंगे, ठंडा होने के बाद इसे हम मिक्सर के जार में डालेंगे, पोहा और सुखा नारियल ठंडा होने के बाद ही हम इसे पीसेंगे, इसमें 3 चौथाई कप गुड डाल देंगे, और 1 चौथाई चमच, सौंट का पाउडर डालेंगे, ड बाउल में निकाल लेते हैं आप देख सकते हैं इसका टेक्स्चर कैसा है मिक्स कर लेते हैं सभी को अची तरह और इसमें एक बड़ा चम्मच घी डालेंगे घी ऑप्शनल है आप ना डालना चाहे तो ना भी डाले क्योंकि हमने इसमें अल्रेडी नारियल डाला है जिसका ते से यह बाइंड हो जाएगा साफ हातों से इसे मिक्स कर लेते हैं आप देख सकते हैं आसानी से किसी भी शेप में यह मोल्ड हो रहा है अब इसमें हम दो चम्मच दूट डालेंगे जिससे यह और अच्छी तरह बाइंड हो जाए दूट डालने से गुड मॉइस्चर रिलीस करेगा और इसे हम आसानी से किसी भी शेप में बना सकते हैं तो देखिए आप देख सकते हैं मेरे हातों में कितना घी लगा हुआ है मोदक के साचे में हम थोड़ा सा मिश्रन भर देंगे और इसे मोदक का शेप देंगे सबी तरफ से इसे प्रेस करके भर दे ताकि मोदक का शेप अच्छा है और जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे निकाल दे देखिए हमारा मोदक तयार है बिल्कुल बहुत ही टेस्टी लगेगा ये खाने में इसमें जो सौंट डाला है उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो इसी तरह हम सारे बना लेंगे दीजे तयार है तुरंत बनने वाले मोदक जो हम संकश्च तुर्ती के लिए भगवा बहुत ही टेस्टी भी लगेगा कुछ आसान टेप्स और सामकरी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक जरूर करें रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करें और बैल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको म बिलती रहे थैंक यू फो वाचिंग बाबाई